आज का टॉपिक है Digestive System. सबसे पहले बात करते हैं एलिमेंट्री कैनाल की, जिसका डिस्टेंस होता है नाइन मीटर। इसके पार्ट हैं number one mouth, number two oesophagus, number three stomach, number four small intestine, जिसकी लंबाई होती है सिक्स मीटर, विड्थ हो, कम होती है। फाइव है लार्ज इंटेस्टाइन, जिसकी लंबाई होती है one point five metre, width ज़्यादा होती है। सिक्स नंबर है rectum and then anus. Gland of the digestive system, number one salivary gland, number two liver, number three stomach, number four pancreas. अब बात करते हैं माउथ से फूड को इनटेक करते हैं, टीथ के माध्यम से फूड को छोटे-छोटे रूप में तोड़ देते हैं और टंग जो कि माउथ के अंदर ही होती है, इसका काम फूड का टेस्टिंग करना तथा इधर-उधर रोलिंग करना होता है। जब फूड रोल हो रहा होता है तब इम्पोर्टेंट काम होता है सलाइवरी ग्लैंड का। जो भी ग्लैंड होते हैं वह कुछ न कुछ ज़रूर प्रोड्यूस करते हैं। यह ग्लैंड सलाइवा प्रोड्यूस करते हैं। सलाइवा इसके अंदर एक एंजाइम होता है सलाइवरी अमाइलेज, जो स्टार्च को सिंपल शुगर में चेंज कर देता है। जैसे starch plus salivary amylase equal to sugar. Salivary gland यह माउथ के टंग और माउथ के ऊपर वाले पार्ट में भी होती है। फूड अब ओइसोफेगस में जाता है। फूड पाइप भी कहा जाता है इसे। यह पाइप कनेक्ट होती है स्टमक के साथ तथा यह फूड को पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कराता है। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट वह मूवमेंट होती है जब फूड एसोफेगस की नली में आता है तो इसका ऊपर वाला पार्ट कॉन्ट्रैक्शन करने लगता है यानी सिकुड़ जाता है और उसका नीचे वाला पार्ट फैल जाता है यानी रिलैक्सेशन उसका हो जाता है, जिससे फूड ऊपर से नीचे की ओर आसानी से खिसक जाता है और स्टमक में चला जाता है। अब एसोफेगस से फूड स्टमक में जाता है। स्टमक यह बड़ा ऑर्गन होता है। जब इसमें फूड इंटर करता है तब यह फैलने लग जाता है। गैस्ट्रिक ग्लैंड, यह ग्लैंड स्टमक के अंदर होती है तथा यह ग्लैंड गैस्ट्रिक जूस रिलीज करती है। गैस्ट्रिक जूस में तीन चीज़ें होती हैं, number one H C L, number दो pepsin, number three mucus. H C L hydrochloric acid, इसका काम स्टमक में मीडियम को एसिडिक करना होता है तथा जो फूड के अंदर हार्मफुल बैक्टीरिया आए हुए हैं उन्हें किल करना होता है। पेप्सिन, जो फूड हमने लिए हैं उसमें प्रोटीन के भाग को अमीनो एसिड में ब्रेक कर देता है तथा यह वर्क करता है एसिडिक मीडियम में। म्यूकस स्टमक के अंदर वाली वॉल को एच सी एल से प्रोटेक्ट करता है, नहीं तो एच सी एल अंदर की वॉल को गला सकता है।
अब फूड स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। इस स्मॉल इंटेस्टाइन में ही फूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है। जब फूड स्मॉल इंटेस्टाइन से आता है तभी लीवर का काम स्टार्ट होता है। लीवर दो चीज़ें प्रोड्यूस करता है, number one bile juice, number दो बाइल साल्ट। बाइल जूस जो भी फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में है उसको बेसिक कर देता है। बाइल साल्ट जो फैट के बड़े बड़े ग्लोब्यूल होते हैं उसे छोटे छोटे पार्ट में तोड़ देता है। इस प्रोसेस को इमल्सिफिकेशन कहते हैं। गाल ब्लेडर, जब भी दो चीज़ें लीवर में बन, बनती है, bile juice and bile salt, यह दोनों चीज़ें फूड के साथ इंटर कर जाती हैं। बाइल जूस फूड को एल्कलाइन कर देता है और बाइल साल्ट ग्लोब्यूल को छोटे छोटे पार्ट में तोड़ देता है। अब पेंक्रियास, यह स्टमक के नीचे होता है तथा यह दो एंजाइम प्रोड्यूस करता है, ट्रिप्सिन और दूसरा लाइपेस। ट्रिप्सिन जो कि प्रोटीन को अमीनो एसिड में चेंज करता है, यह वर्क करता है केवल बेसिक मीडियम में। लाइपेज जो भी फैट इमल्सीफाइड किया गया था बाइल साल्ट ने, उस फैट को लाइपेज ब्रेक कर देता है। यह फैट को ब्रेक करता है फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में। ये सारा प्रोसेस स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। अब आगे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही फूड को पचाने के लिए विलाई पाई जाती हैं, जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन के रूप में पाई जाती हैं। इन विलाई की वजह से एब्जॉर्प्शन का सरफेस एरिया बढ़ जाता है। यह फूड को एब्जॉर्ब करती हैं तथा सप्लाई कर देती हैं ब्लड वेसल्स में। फिर बाद में ब्लड इस फूड को बॉडी के सभी पार्ट में पहुंचा देता है। Large intestine, unabsorbed food small intestine से लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाता है।